और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज माघ मास के शुक्ल पक्ष की उदया तिथि सप्तमी और दिन शुक्रवार है। सप्तमी तिथि आज सुबह दस बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी। उसके बाद अष्टमी तिथि लग जाएगी, जो कि कल दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगी। माघ के महीने में ऐसी बहुत सी तिथियाँ हैं जो कि शास्त्रों में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं और माघ शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि उनमें से एक है। ये तिथि सूर्यदेव से संबंध रखती है और इस दिन सूर्यदेव ने अपने प्रकाश से पूरे जगत को प्रकाशित किया था। इसी दिन सूर्यदेव सात घोड़ों के रथ पर सवार होकर प्रकट हुए थे, इसीलिए इस सप्तमी को rath saptami के नाम से भी जाना जाता है। काल विवेक के पृष्ठ 101, हेमाद्रि के पृष्ठ 624 पर मत्स्य पुराण का उद्धरण देते हुए भी इसका उल्लेख किया गया है। मनवंतर के प्रारंभ में इसी तिथि पर सूर्यदेव को रथ प्राप्त हुआ था। rath saptami को achala saptami, विधान सप्तमी या arogya saptami के नाम से भी जाना जाता है। उड़ीसा में आज चंद्रभागा सप्तमी और नर्मदा सप्तमी भी मनाई जाती है। इस दिन नर्मदा देवी की पूजा की जाती है और इसी दिन नर्मदा देवी का प्रादुर्भाव माना जाता है। साथ ही आज आरोग्य और rath saptami भी है। हेमाद्रि के व्रत खंड और भविष्य पुराण के अनुसार माघ मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को उपवास करना चाहिए। साथ ही कनेर के पुष्पों और लाल चंदन से सूर्य भगवान की पूजा करनी चाहिए। वैसे तो शास्त्रों में पूरे साल को चार पांच महीने के तीन भागों में बांटकर हर भाग में विभिन्न नैवेद्य, पुष्प और धूप से भगवान की पूजा करनी चाहिए और अंत में एक रथ के दान की बात भी कही गई है। कृत्य रत्नाकर के पृष्ठ 509, वर्ष क्रिया कौमुदी के पृष्ठ 499 से 502 तक, कृत्य तत्व के पृष्ठ चार सौ उनसठ आदि के अनुसार इस सप्तमी पर सूर्योदय के समय किसी नदी या बहते हुए जल में अपने सर पर आक या मदार के पौधे की सात पत्तियां रखकर स्नान करना चाहिए। देखिए, मैं आपको एक बात बता दूं कि मदार का दूध जो है वो बड़ा खतरनाक होता है और आंख में नहीं लगना चाहिए, ये ऐसा भी कहा गया है। तो अगर आप इस प्रयोग को करें तो इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये थी चर्चा आज के दिन, और मुंह में तो बिल्कुल ही नहीं जाना चाहिए। तो ये थी चर्चा आज के दिन achala saptami या rath saptami की। और अब बात करते हैं आज के दिन पड़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज पूरा दिन पूरी रात पार करके भोर चार बजकर इकतीस मिनट तक इंद्र योग रहेगा। इस योग के दौरान राज्य पक्ष के कार्यों में अथवा सरकारी कामों में सफलता जरूर मिलती है। साथ ही आज पूरा दिन पूरी रात पार करके कल की सुबह पाँच बजकर सत्तावन मिनट तक कृत्तिका नक्षत्र रहेगा। कृत्तिका नक्षत्र की बात करें तो ये तीसरा नक्षत्र है। कृत्तिका नक्षत्र के देवता अग्निदेव हैं, लिहाजा कृत्तिका नक्षत्र के दौरान अग्नि से संबंधित कार्य करना फलदायी साबित होता है।
कृत्तिका नक्षत्र के जातक तेजस्वी, ईमानदार, प्रेमी स्वभाव वाले, दयालु, सामाजिक कार्यों में रुचि लेने वाले और कला विज्ञान में कुशल होते हैं। इन सब के अलावा इस नक्षत्र का संबंध गूलर के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म कृत्तिका नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को कृत्तिका नक्षत्र के दौरान आज गूलर के पेड़ की पूजा करनी चाहिए और उसे नमस्कार करना चाहिए। साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि आज आप गूलर के पेड़ को किसी प्रकार का नुकसान ना पहुंचाएं। ये थी चर्चा इंद्र योग और कृत्तिका नक्षत्र की। और अब चर्चा करते हैं आज पड़ने वाली भद्रा की। आज सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से लेकर रात बारह बजकर सोलह मिनट तक स्वर्गलोक की भद्रा रहेगी। जब स्वर्गलोक भद्रा स्वर्गलोक में होती है, यानी जब चंद्रमा मेष, वृष, मिथुन या वृश्चिक राशि में होता है, तब भद्रा का कोई भी प्रभाव पृथ्वीलोक पर पड़ने वाले लोगों पर नहीं पड़ता, क्योंकि स्वर्गलोक की भद्रा का मुख ऊर्ध्वमुखी यानी ऊपर की तरफ होता है। आज चंद्रमा वृष राशि में है। भद्रा जिस भी लोक में स्थित होती है, केवल वहीं मूल रूप से प्रभावी रहती है। साथ ही आज छत्रपति शिवाजी की जयंती भी मनाई जाएगी। छत्रपति शिवाजी एक महान राजा एवं रणनीतिकार थे। इन्होंने ही पश्चिम भारत में, दक्षिण पश्चिम भारत में मराठा साम्राज्य की नींव रखी। छत्रपति शिवाजी ने अपनी अनुशासित सेना एवं सुसंगठित प्रशासनिक इकाइयों की सहायता से एक योग्य एवं प्रगतिशील प्रशासन प्रदान किया, जो स्त्रियों के प्रति सहिष्णुता और सामाजिक मान्यताओं का और मूल्यों की का हमेशा ध्यान रखता था। तो ये थी चर्चा आज achala saptami, इंद्रयोग, कृत्तिका नक्षत्र और भद्रा की। अब हम बात करेंगे आज किए जाने वाले खास उपायों के बारे में। लेकिन यहाँ एक बात बता दूं कि आज के ग्रह और नक्षत्र की स्थिति के अनुसार सभी लोग ये उपाय करके इसका लाभ उठा सकते हैं। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं आज किए जाने वाले उपायों के बारे में। अगर आप एक स्वस्थ सेहतमंद शरीर की इच्छा रखते हैं तो आज आपको बिना नमक का भोजन करना चाहिए। अगर संभव हो तो आपको सूर्यदेव के निमित्त उपवास करके एक समय का बिना नमक वाला भोजन करना चाहिए। अगर आप अपने पिता के साथ प्रेम बनाए रखना चाहते हैं तो आज आपको जल में थोड़ी सी दूर्वा, थोड़ा सा चंदन, संभव हो तो लाल चंदन मिलाकर अपने सिर के समान ऊंचाई से सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए। सूर्यदेव का मंत्र ग्यारह बार पढ़ना चाहिए। मंत्र इस प्रकार है, ओम घृणि सूर्याय नमः। अगर आप अपनी दिनचर्या में सुधार लाना चाहते हैं लेकिन किसी न किसी कारणवश आप फिर से वहीं पर आकर खड़े हो जाते हैं जहां से शुरुआत करनी है, तो आज आपको अपने सामने सवा किलो गुड़ रखकर सूर्यदेव के इस मंत्र का ग्यारह बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम ह्रीं घृणे सूर्य आदित्याय श्रीं।
आपको फायदा होगा। अगर आप अपनी ऊर्जा शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं तो आज आपको सूर्य यंत्र की विधि पूर्वक पूजा करके उसे सूर्यदेव की रोशनी को दिखाकर अपने घर में स्थापित करना चाहिए। साथ ही सूर्यदेव के इस मंत्र का 108 बार जप करना चाहिए। मंत्र इस प्रकार है, ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। और अगर आप किसी प्रशासनिक सेवा से जुड़े हैं या आप एक राजनेता हैं और आपको किसी प्रकार का भय बना रहता है तो आज आपको सूर्य के प्रभाव वाला बारह मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। अगर आप अपने जीवन में हमेशा एक गति बनाए रखना चाहते हैं तो आज आपको सात घोड़ों पर बैठे भगवान सूर्यदेव की कनेर के पुष्पों से पूजा करनी चाहिए और अपने जीवन में गति बनाए रखने के लिए भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए। अगर आप अपनी आँखों को हमेशा स्वस्थ बनाए रखना चाहते हैं तो आज आपको सूर्यदेव को तिल मिश्रित जल अर्पित करना चाहिए। साथ ही आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ भी करना चाहिए। और अगर आप स्किन संबंधी किसी परेशानी से छुटकारा पाना चाहते हैं या अपने बालों की जड़ों को मजबूत करना चाहते हैं तो आज आपको किसी पवित्र नदी या तालाब में स्नान करना चाहिए। अगर आप इसमें असमर्थ हैं तो अपने घर के पानी में गंगा जल डालकर स्नान करें, लेकिन ध्यान रहे स्नान से पहले आक या मदार के सात पत्ते लेकर अपने सिर पर कुछ सेकंड के लिए रखें, फिर उन पत्तों को सिर से हटाकर किसी पवित्र नदी, तालाब या घर में ही गंगा जल मिले पानी से स्नान कर लें। मदार का दूध आंख या मुंह में नहीं जाना चाहिए। अगर आप अपने वैवाहिक जीवन में मधुरता को बरकरार रखना चाहते हैं तो आज आपको गायत्री मंत्र यानी ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, इस प्रकार गायत्री मंत्र बोलते हुए सूर्यदेव को मीठा जल अर्पित करना चाहिए और जल अर्पित करने के बाद उन्हें हाथ जोड़कर प्रणाम करना चाहिए। देखो, सामान्यतया गायत्री मंत्र उसी व्यक्ति को पढ़ना उचित है जिसने यज्ञोपवीत धारण किया हो। अगर आप एक सुंदर स्वस्थ संतान चाहते हैं तो आज आपको गेहूं और गुड़ की खीर बनाकर अपने जीवन साथी से स्पर्श कराकर सूर्य भगवान को अर्पित करनी चाहिए या जीवन साथी से कहना चाहिए कि सूर्य भगवान को अर्पित करो और बाद में उसे मंदिर में दान कर दीजिए। अगर आप अपने करियर को ऊंचाइयों पर ले जाना चाहते हैं तो आज आपको अपने गुरु को अचला आंचल, तो अचला जो पहना जाता है, गिफ्ट करना चाहिए, यानी ऊर्ध्व वस्त्र, ऊपर जो कपड़ा पहना जाता है, जिसे शॉल भी कह सकते हैं आप, यानी गले में डालने वाला कपड़ा। साथ ही अपने गुरु का आशीर्वाद लेना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके दाम्पत्य जीवन की खुशियों को किसी की नजर न लगे तो आज आपको स्नान आदि के बाद साफ सुथरे कपड़े पहनकर किसी पवित्र नदी, जलाशय या तालाब में तिल के तेल का दीपक जलाकर दीपदान करना चाहिए। तो ये सारी चर्चा थी आज achala saptami, इंद्रयोग, कृत्तिका नक्षत्र और भद्रा के बारे में। आज achala saptami यानी rath saptami के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए, हमने इसकी चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का पूरा फायदा उठाएंगे।